नमस्कार दोस्तों, मैं Vivek Mishra स्वागत करता हूं आपका Kautilya Academy की इस नई एफ एल टी जो कि दो पिछले ही रविवार सात दस दो हज़ार अठारह को संपन्न हुई। इसका मैं Pariksharthi चैनल के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, जिससे कि आगामी अन्य वीडियोस की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। ज़्यादा समय खराब ना करते हुए हम चलते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका ऑप्शन में है सरदार पटेल, बी आर अंबेडकर, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इस समिति के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। हमारा अगला प्रश्न है, मदर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन किसे कहा जाता है? इसमें ऑप्शन है हमारे सरोजनी नायडू, मैडम भीकाजी कामा, एनी बेसेंट और अरुणा आसफ अली। तो इसका सही आंसर है मैडम भीकाजी कामा। इन, इन्हें हम मदर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन नाम से संबोधित भी करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, आकार की दृष्टि से सौर मंडल में पृथ्वी का कौन सा स्थान है? तो आकार की दृष्टि से हम कहें तो हमारे पास ऑप्शन है तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां। इसमें हमारा सही आंसर है पांचवा। हमारा अगला जो प्रश्न है वो है, उर्मिल परियोजना कहाँ स्थित है? दमोह, बालाघाट, पन्ना, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जैसा कि हम जानते हैं उर्मिल नदी छतरपुर से निकलती है और के, उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती है और केन में मिल जाती है। तो उर्मिल परियोजना छतरपुर जिले में स्थित है, इसलिए इसका जो आंसर है वो है उपर्युक्त में से कोई नहीं। हमारा अगला प्रश्न है, P C R A civil rights protection act nineteen fifty five की किस धारा में अपराध के दुष्प्रेरण के लिए दंड के प्रावधान किए गए हैं? तो इसका सही आंसर है धारा दस में। अगला हमारा क्वेश्चन है, मेमोरी को कौन सा माप सबसे बड़ा है? M B, T B, G B और के बी। तो हमारे पास जो चारों ऑप्शन हैं इसमें सबसे छोटा है के बी किलोबाइट, फिर है मेगाबाइट, फिर है गीगाबाइट और सबसे बड़ा है टेराबाइट। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस वर्ष में विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम फेमा प्रभावी हुआ? तो इसका सही आंसर है दो हज़ार दो में। अगला हमारा प्रश्न है, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा किस वर्ष स्थापित हुई थी? इसका सही आंसर है, हमारे पास ऑप्शन है अठारह सौ अठासी, अठारह सौ अंठानवे, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ अठारह। तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ अठारह। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस टीम ने दो हज़ार अठारह उन्नीस का दिलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट जीता है? इसमें हमारे पास ऑप्शन है India blue, India red, India green, India white. हमारा इसका सही आंसर है इंडिया ब्लू।
इंडिया ब्लू टीम ने इस बार दो हज़ार अठारह उन्नीस का दिलीप ट्रॉफी टूर्नामेंट जीता है। हमारा अगला प्रश्न है, राजेश्वरी ढोलकिया किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन में हमारे पास है हॉकी, टेनिस, क्रिकेट और शतरंज, जिसमें से हमारा सही आंसर है क्रिकेट। अगला हमारा प्रश्न है, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ। हमारे पास कुछ तारीखों के ऑप्शन हैं, जैसे छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस और इनमें से कोई नहीं। जैसा कि प्रश्न में पूछा गया पूर्ण रूप से तैयार हुआ, तो पूर्ण रूप से संविधान तैयार हुआ था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जबकि भारतवर्ष में लागू हुआ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास को। हमारा अगला प्रश्न है, बंगाल के तेभागा किसान आंदोलन की क्या मांग थी? इसमें हमारे पास ऑप्शन है जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना, भूमि का वास्तविक खेतिहर होने के नाते भूस्वामी कृषकों को प्रदान करना, जमींदारी प्रथा का उन्मूलन तथा कृषि दासता का अंत करना, कृषकों को समस्त ऋणों को रद्द करना। इसका सही आंसर है, जैसा कि नाम है तेभागा किसान आंदोलन, तेभागा से हम ध्यान दे सकते हैं कि जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके तिहाई भाग, तीसरा भाग करना। अगला हमारा प्रश्न है, ज्वालामुखी की सक्रियता अधिक पाई जाती है हवाई में, जापान में, कोलंबिया में, न्यूजीलैंड में। दोस्तों हम जैसे जानते हैं कि हवाई द्वीप ज्वालामुखी द्वीप है, लेकिन सबसे अधिक सक्रियता प्रशांत महासागर के जापान के समीप तटीवर्ती क्षेत्रों में सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं, इसलिए हमारा आंसर है जापान में। अगला हमारा क्वेश्चन है, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल है मुल्ताई में, बागली में, महू में, कुमरा गांव में। कुमरा गांव से हमारी बेतवा नदी निकलती है, महू हमारा धार में है, बागली हमारा देवास जिले में है और मुल्ताई जो है वो बैतूल जिले में है, जहां से ताप्ती नदी का उद्गम हुआ है। अगला हमारा क्वेश्चन है, पी सी आर ए उन्नीस सौ पचपन की किस धारा में अनुसूचित जाति से संबंधित व्यक्ति को माल बेचने या सेवा देने से मना कर देने पर दंड का प्रावधान किया गया है? धारा छह में। अगला हमारा प्रश्न है, सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द है। ऑप्शन में हमारे पास है इनपुट, आउटपुट, प्रोग्राम या सिस्टम। सॉफ्टवेयर जो है वो एक प्रोग्राम होता है, तो हमारा आंसर है प्रोग्राम। अगला प्रश्न है हमारा, T R I P S TRIPS बौद्धिक संपदा अधिकारों के व्यापार से संबंधित पक्ष करार का संचालन किसके द्वारा होता है? इसमें हमारे पास ऑप्शन है U N C T A D, U N O, W T O, I B R D. तो इसका सही आंसर है W T O, World Trade Organization. अगला हमारा क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में पाक्योंग हवाई अड्डा किस राज्य में उद्घाटन किया? हमारे पास ऑप्शन है सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड। तो इसका सही आंसर है सिक्किम। हमारा अगला प्रश्न है, कौशल भारत मिशन के दूतों के रूप में निम्न में से किसे चुना गया है? अनुष्का शर्मा और विराट कोहली, ऑप्शन बी अनुष्का शर्मा और वरुण धवन, ऑप्शन सी आलिया भट्ट और वरुण धवन, ऑप्शन डी आलिया भट्ट और रणबीर कपूर। तो हमारा इसका आंसर है, अभी जैसे हमारी सुई धागा मूवी आई है उसके जो पात्र हैं अनुष्का शर्मा और वरुण धवन, इन्हें कौशल भारत मिशन के दूतों के रूप में चुना गया है। हमारा अगला प्रश्न है, MP में कितने प्रशासनिक संभाग हैं? तो इसका ऑप्शन है हमारे पास नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दस। अगला प्रश्न है, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है? हमारे पास ऑप्शन है भाग एक, भाग दो, भाग तीन, भाग चार। इसका सही आंसर है भाग दो। भाग दो में संविधान में नागरिकता का उल्लेख किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है, उन्नीस सौ सत्ताईस में साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया क्योंकि कमीशन में कोई भारतीय सदस्य नहीं था, यह बिल यह मुस्लिम लीग का समर्थन करता था, कांग्रेस का विचार था कि भारतवासियों को स्वराज मिलना चाहिए और सदस्यों के बीच मतभेद मिलना चाहिए। इसका हमारा सही आंसर है कमीशन में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, जिस कारण से साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है, सूर्य की तीव्र किरणों द्वारा झुलसने से वायुमंडल की कौन सी गैस हमारी रक्षा करती है? सूर्य की तीव्र किरणें कहा जाए तो अल्ट्रावायलेट किरणों से झुलसने से हमारी जो रक्षा करती है वह परत किस गैस से बनती है? तो हमारे पास ऑप्शन है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ओजोन और आर्गन। तो जैसा हमारे सबसे जो सुरक्षा कवच है वो बना हुआ है ओजोन गैस से। अगला हमारा प्रश्न है, कौन सा जिला चंबल डिवीजन का हिस्सा नहीं है? श्योपुर, दतिया, भिंड, मुरैना। तो श्योपुर, भिंड और मुरैना ये हमारे चंबल डिवीजन के हिस्से हैं। बाकी जो दतिया है हमारा इसका आंसर वो Gwalior डिवीजन का हिस्सा है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में सच नहीं है? आय, पहला ऑप्शन है, आयोग के पास अपनी प्रक्रिया को निर्धारित करने की शक्ति है, यह किसी भी मामले की स्वप्रेरणा संज्ञान नहीं ले सकता है, आयोग अपनी प्रशासनिक और तकनीकी कर्मचारियों को नियुक्त कर सकता है। ऑप्शन डी है सभी सही हैं। तो इनमें से हमारा ऑप्शन बी गलत है, यह किसी भी मामले की स्वप्रेरणा संज्ञान ले सकता है, इसलिए इसका आंसर होगा यह किसी भी मामले की स्वप्रेरणा संज्ञान नहीं ले सकता। यह कथन पूर्ण रूप से मान राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संदर्भ में गलत है। अगला हमारा प्रश्न है, अधिकतर कंप्यूटर समझ सकता है अंग्रेजी भाषा सदस्य उच्च स्तरीय निर्देश, बेसिक, कोई भी भाषा, इनमें से कोई नहीं। कंप्यूटर कोई भी भाषा नहीं समझ सकता, बेसिक नहीं समझ सकता, इनमें से कोई भी नहीं। ये ऑप्शन गलत है क्योंकि आंसर इसी में है। अंग्रेजी भाषा सदृश उच्च स्तरीय निर्देश इसका सही आंसर है, जिसको हम इंस्ट्रक्शन सेट के रूप से बोलते हैं। हम कोई भी प्रोग्राम डिजाइन करते हैं तो उसमें जो इंस्ट्रक्शन देते हैं जो इंग्लिश में लिखे जाते हैं वो कमांड्स हमारे उच्च स्तरीय निर्देश हैं। अगला इसका हमारा प्रश्न है, उत्तर दक्षिण एवं पूर्व पश्चिम कॉरिडोर सुपर हाईवे का मिलन कस्बा है। हमारे जो उत्तर से दक्षिण की ओर national highway corridor super corridor है और जो पूर्व से पश्चिम की ओर सुपर कॉरिडोर है, ये भारत के मध्य में उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में एक दूसरे को काटते हैं। तो इसका हमारा दिल्ली, नागपुर, झांसी और हैदराबाद में से सही आंसर है झांसी। अगला हमारा प्रश्न है, film Village Rock Star Oscar में भारत की आधिकारिक एंट्री निम्नलिखित में से किस भाषा में बनाई गई है? मराठी, आसामी, तेलुगु और अंग्रेजी। इसका सही आंसर है आसामी। असमिया लैंग्वेज में बनी है मूवी ऑस्कर में भारत की आधिकारिक एंट्री के लिए ली गई भाषा में बनाई गई है। अगला हमारा हम जो क्वेश्चन है वो है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में वीर सुरेंद्र भाई हवाई अड्डे की स्थापना की गई है? वीर सुरेंद्र भाई हवाई अड्डा अभी अभी उड़ीसा राज्य में स्थापित किया गया है, इसकी स्थापना हुई है। अगला हमारा प्रश्न है, सौसर श्रृंखला कहाँ पाई जाती है? जबलपुर, बालाघाट, छिंदवाड़ा या सौसर? तो इसका सही आंसर है छिंदवाड़ा में सौसर श्रृंखला पाई जाती है। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य का क्षेत्र घटा या बढ़ा सकता है? राष्ट्रपति, संसद, राज्य व्यवस्था, क्षेत्रीय परिषद। किसी राज्य का क्षेत्र घटाने या बढ़ाने का अधिकार जो है वो है संसद के पास। हमारा अगला प्रश्न है, इनमें से किसने अप्रैल उन्नीस सौ तीस में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक अभियान संगठित किया? चिदम्बरम पिल्लई, सी राजगोपालाचारी, के कामराज और एनी बेसेंट। तो इसका सही आंसर है सी राजगोपालाचारी। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत का पिट्सबर्ग कहा जाता है? जमशेदपुर, विशाखापट्टनम, भिलाई, दुर्गापुर। इसका हमारा सही आंसर है जमशेदपुर। जमशेदपुर को भारत का पिट्सबर्ग कहा जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, MP में या Madhya Pradesh में जिला पुनर्गठन में से कौन सी समिति संबंधित थी? दुबे समिति, सिंहदेव समिति, सरकारिया समिति, ऑप्शन डी दोनों आ और बा। तो हमारी जो दुबे समिति है और सिंहदेव समिति है दोनों जिला पुनर्गठन से संबंधित समितियां हैं। दुबे समिति को हम बी are Dave समिति के नाम से भी जानते हैं, तो ये कंफ्यूज ना हो इसमें। तो बी are Dave और सिंहदेव समिति ये दोनों जिला पुनर्गठन से संबंधित समितियां हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी दोनों आ और बा। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अपराध गैर जमानती है? एक अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति से संबंधित व्यक्ति का चेहरे पर स्याही पोतना। दूसरा, शवों को साफ करने के लिए किसी अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के व्यक्ति को मजबूर करना, या अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति से संबंधित किसी भी महिला से दुर्व्यवहार करना। क्योंकि हमें तीनों ऑप्शन जो पढ़े पढ़े हैं हमने अभी आपको बताए हैं, ये तीनों ऑप्शन किसी न किसी तरह से अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति व्यक्ति से संबंधित व्यक्ति का अपमान कर रहे हैं, तो ये तीनों ही अपराध की श्रेणी में आएंगे और गैर जमानती हैं, जिसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा माउस जैसा कार्य करता है? तो माउस जो है हमारा वो कंप्यूटर स्क्रीन पर कर्सर को घुमाने के लिए या कर्सर को यहाँ से वहाँ शिफ्ट करने के लिए यूज किया जाता है। तो हमारा जो इसमें ऑप्शन है कीबोर्ड, स्कैनर, आइकन और ट्रैक बॉल। तो इनमें से ट्रैक बॉल सेम माउस के जैसे कार्य करती है, तो आंसर है ट्रैक बॉल। हमारा अगला प्रश्न है, देश में चीनी मिलों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, राजस्थान। चूंकि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन होता है, लेकिन यहाँ का ज्यादातर गन्ना का उपयोग गुड़ बनाने में कर लिया जाता है, इसलिए चीनी मिलें हमें सबसे ज्यादा मिलेंगी महाराष्ट्र में। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से कौन हॉकी इंडिया खेल खेल संगठन के अध्यक्ष चुने गए हैं? धनराज पिल्लई, मुकेश कुमार, मोहम्मद मुश्ताक अहमद और बी पी गोविंदा। इसका हमारा सही आंसर है मोहम्मद मुश्ताक अहमद। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है, पटना स्थित दो भाई निलय और अंकुर सिंह द्वारा शुरू की गई भारतीय सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है? पहला option India book, jump book, किताबी चेहरा, देसी बुक। तो इसका हमारा सही आंसर है जंप बुक। जंप बुक को इन दो भाई निलय और अंकुर सिंह ने शुरू किया है। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है, फजल अली कमीशन ने अपनी सिफारिश दी। फजल अली उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन, इनमें से कब गठित हुआ? तो अगर हम इसका गठन देखें फजल अली आयोग का, तो ये उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ और इसने अपनी सिफारिश दी उन्नीस सौ पचपन में। अगला हमारा प्रश्न है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद चौबीस। इसका हमारा सही आंसर है अनुच्छेद चौबीस। अगला हमारा प्रश्न है बयालीस, गांधी इरविन समझौता हुआ मुख्य रूप से गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त करने के लिए, गांधी जी द्वारा किया गया आमरण अनशन तोड़ने के लिए या नमक पर कर समाप्त करने के लिए। तो इसका हमारा सही आंसर है सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त करने के लिए। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में अवस्थित है? तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा हम चेंज देखेंगे कि लिखा हुआ है सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग। आज दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग नहीं है, सबसे बड़ी सुरंग है चेनानी नासरी, जिसको हम पाटनी टॉप के नाम से भी जानते हैं। चूंकि प्रश्न में सबसे बड़ी सुरंग दिया हुआ है तो सबसे बड़ी सुरंग ना बोल के बड़ी सुरंग कह सकते हैं। जवाहर सुरंग किस राज्य में अवस्थित है? तो इसमें ऑप्शन जो हमें दिए हैं हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, पश्चिम बंगाल और जम्मू और कश्मीर। तो इसका सही आंसर है हमारा जम्मू और कश्मीर।
अगला हमारा जो प्रश्न है, मुकुल किसके द्वारा लिखा गया? मुकुल लिखा गया शिव मंगल सिंह सुमन द्वारा, बालकृष्ण शर्मा नवीन द्वारा, सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा, हरिशंकर परसाई जी द्वारा। आंसर है सुभद्रा कुमारी चौहान जी द्वारा इसका लिखा गया है। अगला जो हमारा प्रश्न है, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम किस तिथि पर पारित किया गया? सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था एक जून उन्नीस सौ पचपन को। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है? स्पैम कंप्यूटर, कला, संगीत, खेल। तो स्पैम जो है वो हमारा कंप्यूटर से संबंधित शब्द है जो कि ईमेल के अंतर्गत आता है। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है, भारत में विनिवेश आयोग की स्थापना की गई थी अगस्त उन्नीस सौ बानवे में, अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में, अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में या मार्च उन्नीस सौ अंठानवे में। तो इसका सही आंसर जो है वो है अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, इंटरनेट एक्सेस वाले लोगों और इसके बिना वाले लोगों के बीच अंतर को किस नाम से जाना जाता है? Digital device, internet device, web device, broadband device. तो इसका सही जो आंसर है वो है डिजिटल डिवाइड, डिजिटल डिवाइड। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, जंक ईमेल को खाली स्थान भी कहा जाता है। तो जंक ईमेल को हमने जैसा भी स्पैम पे क्वेश्चन आया था, पिछले क्वेश्चन देखा स्पैम, तो जंक ईमेल को हम स्पैम भी कहते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, MP का सबसे छोटा भौगोलिक विभाजन है? बुंदेलखंड, बघेलखंड, रीवा पन्ना का पठार या मालवा का पठार। तो बुंदेलखंड को हम देखते हैं सात पॉइंट छह परसेंट भाग पर है, जबकि बघेलखंड सात परसेंट भाग पर है। इसलिए हम कह सकते हैं कि Madhya Pradesh का सबसे छोटा भौगोलिक विभाजन है बघेलखंड। अगला हमारा प्रश्न है, नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? नागरिक के लिए, राज्य के लिए, समाज के लिए, संघ के लिए। तो नीति निर्देशक तत्व का महत्व है समाज के लिए। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? पहला ऑप्शन है हमारा स्वदेशी आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो इसका सही आंसर है स्वदेशी आंदोलन। इसके बाद ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ। अगला हमारा प्रश्न है, गिरनार पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? बिहार, गुजरात, कर्नाटक, राजस्थान। तो गिरनार पहाड़ियां जो हैं वो गुजरात में स्थित हैं। यहीं पर भगवान दत्तात्रेय की तपोभूमि गिरी पहाड़ियों में ही स्थित है। अगला हमारा प्रश्न है, मधु यादव किससे संबंधित हैं? क्रिकेट से, नौकायन से, खो खो से, हॉकी से। मधु यादव हमारे अभी वर्तमान खिलाड़ी हैं जो कि नौकायन से संबंधित हैं। अगला हमारा प्रश्न है, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? कॉर्निया, लेंस, रेटिना, पूरी आंख। तो नेत्रदाता की आंख से सिर्फ कॉर्निया को अलग करके प्रतिरोपित किया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तीलियां हैं? बीस, बाईस, तेईस, चौबीस। इसका सही आंसर है चौबीस। अगला हमारा प्रश्न है, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? भारतीय रिजर्व बैंक, वित्त मंत्रालय, इंडियन ओवरसीज बैंक, भारतीय स्टेट बैंक। तो हमारे भारत में भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो सिक्के जारी करने के लिए अधिकृत है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा नदी की एक सहायक नदी नहीं है? गोमती, बेतवा, घाघरा, गंडक। तो जैसा हम जानते हैं बेतवा यमुना नदी की सहायक नदी है, गोमती, घाघरा और गंडक ये तीनों गंगा की सहायक नदी हैं, इसलिए हमारा आंसर होगा बेतवा। बेतवा गंगा की सहायक नदी नहीं है। अगला हमारा प्रश्न है, प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री किस निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा करते थे? वाराणसी, रायबरेली, इलाहाबाद, लखनऊ। तो इसका हमारा सही आंसर है इलाहाबाद। अगला हमारा प्रश्न है, तवा नदी कहाँ से निकलती है? Vindhyanchal से, महादेव श्रृंखला से, माइकल श्रृंखला से, राजपीपला से। तो हम जानते हैं तवा नदी हमारी पचमढ़ी से निकलती है जो कि महादेव पहाड़ियों में स्थित है, इसलिए इसका सही आंसर है महादेव श्रृंखला से। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री थे? B V Giri, Giani Zail Singh, doctor Zakir Hussain और आर वेंकटरमन। तो इसका हमारा सही आंसर है ज्ञानी जैल सिंह, जो बाद में हमारे पहले केंद्रीय मंत्री केंद्रीय गृह मंत्री थे और बाद में राष्ट्रपति बनाए गए। अगला हमारा प्रश्न है, भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य के लिए पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले निम्न में से किसने किया था? सर मोहम्मद इकबाल ने, सर आगा खान ने, एम ए जिन्ना ने और चौधरी रहमत अली व उनके मित्रों ने। तो इसका सही आंसर है चौधरी रहमत अली व उनके मित्रों ने। अगला हमारा प्रश्न है, गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर है? वाराणसी, पटना, कानपुर, इलाहाबाद। तो इसका हमारा सही आंसर है कानपुर। कानपुर चूंकि सबसे बड़ा शहर है। अगला हमारा प्रश्न है, किस वर्ष में Madhya Pradesh की पहली खेल नीति का शुभारंभ हुआ था? उन्नीस सौ अठासी में, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ सतासी में और उन्नीस सौ नवासी में। तो इसका हमारा आंसर है उन्नीस सौ नवासी में। अगला हमारा प्रश्न है, दो प्राथमिक रंग लाल और नीले के मिश्रण से कौन सा सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है? सफेद, पीला, मैजेंटा, सियान। तो इसका सही आंसर है मैजेंटा। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में हॉर्नबिल फेस्टिवल सालाना आयोजित किया जाता है? मिजोरम, असम, सिक्किम, नागालैंड। तो इसका हमारा सही आंसर है नागालैंड। नागालैंड में हमेशा हॉर्नबिल फेस्टिवल सालाना या वार्षिक रूप से आयोजित किया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, संवैधानिक स्थिति के अनुसार खनिजों पर किसका अधिकार है? संवैधानिक स्थिति के अनुसार खनिजों पर राज्य सरकार का अधिकार है या केंद्र सरकार का अधिकार है या उपरोक्त दोनों का है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका हमारा जो सही आंसर है वो है राज्य सरकार का अधिकार है। अगला हमारा प्रश्न है, सुंदर पिचाई किस कंपनी से संबंधित हैं? अमेजन से, माइक्रोसॉफ्ट से, गूगल से या याहू से? तो सुंदर पिचाई जो है वो है गूगल से संबंधित। अगला हमारा प्रश्न है, भारत निम्नलिखित संगठनों में से एक सदस्य नहीं है। राष्ट्रमंडल राष्ट्र का, आसियान का, हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन का। भारत निम्नलिखित में से किसका सदस्य नहीं है? तो इसका हमारा सही आंसर है आसियान का। अगला हमारा जो प्रश्न है, सुबोध सक्सेना किस खेल से जुड़े हैं? Hockey, badminton, cricket, table tennis. इसका हमारा सही आंसर है क्रिकेट से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है? उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में, अध्यक्ष के निर्वाचन में, राष्ट्रपति के महाभियोग में, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हटाने में। तो इसका हमारा सही आंसर है अध्यक्ष के निर्वाचन में। अगल क्योंकि जो राज्यसभा का अध्यक्ष होता है वो उपराष्ट्रपति होता है। तो हमारा अगला प्रश्न है, कांग्रेस के उन्नीस सौ सोलह लखनऊ अधिवेशन में कौन सा मुख्य दूरगामी परिणाम वाला निर्णय लिया गया था? मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग स्वीकार की, कांग्रेस और मुस्लिम लीग का अस्थायी विलय हो गया, कांग्रेस का अध्यक्ष एक मुस्लिम व्यक्ति चुना गया, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसके लिए हमारा सही आंसर है उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि ये तीनों ही दूरगामी निर्णय नहीं लिए गए। अगला प्रश्न है, भारत में किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था? दो हज़ार चार में, दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ छियानवे में या उन्नीस सौ छियासी में? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ छियासी में। अगला प्रश्न है हमारा, तिलिस्म किसके द्वारा लिखा गया था? गजानन माधव मुक्तिबोध के द्वारा, शिवमंगल सिंह सुमन जी के द्वारा, हरिशंकर परसाई जी द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो इसका हमारा जो सही आंसर है वो उपरोक्त में से कोई नहीं। इन तीनों के माध्यम से तिलिस्म नाम वो उपन्यास नहीं लिखा गया। अगला प्रश्न है, हास्य गैस है nitric oxide, nitrous oxide, nitrogen trioxide, nitrogen pentaoxide. तो इसका हमारा सही आंसर है नाइट्रस ऑक्साइड, जो कि हास्य गैस है, जिसको हम लाफिंग गैस के नाम से भी जानते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय मूल का एक प्रसिद्ध लेखक है? होमी जहांगीर भाभा, किरण देसाई, स्वाति ए पीरामल, शबाना आजमी। तो हमारा जो इसका सही आंसर है वो है किरण देसाई। किरण देसाई भारतीय मूल की एक प्रसिद्ध लेखक हैं। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर एक परमाणु बिजली केंद्र स्थित है? कलपक्कम, पुणे, शिमला, चेन्नई। परमाणु बिजली केंद्र स्थित है कलपक्कम, पुणे, शिमला, चेन्नई। तो इसका सही आंसर आप समझ गए होंगे, कलपक्कम में परमाणु बिजली केंद्र स्थित है। तो अगला हमारा प्रश्न है, यू एन ओ को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार एक और दो हज़ार छह। तो इसका सही आंसर है दो हज़ार एक। दो हज़ार एक में यू एन ओ को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है, अटल पेंशन योजना के तहत भारत सरकार द्वारा न्यूनतम कितनी पेंशन दी जाती है? एक हजार रुपये, दो हजार रुपये, तीन हजार रुपये या पाँच हजार रुपये। तो इसका आंसर है एक हजार रुपये। अगला हमारा प्रश्न है, कोलार परियोजना के लाभार्थी जिलों में हैं रायसेन, Bhopal, सीहोर, दोनों आ और बा। तो लाभार्थी कोलार परियोजना का जिला जो है वो है सीहोर, क्योंकि कोलार परियोजना सीहोर में स्थित है। अगला हमारा प्रश्न है, राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन रहता है? भारत के उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति, मुख्यमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष, राष्ट्रपति। तो राज्यपाल का मुख्य सलाहकार जो है वो मुख्यमंत्री होता है।
अगला हमारा प्रश्न है, नीली क्रांति का नेतृत्व निम्न में से किसने किया था?
बुधु भगत एवं झिंदारी मानकी, ऑप्शन बी दीनबंधु मित्रा एवं मधुसूदन दत्त, अगला बिरसा मुंडा और गया मुंडा, और इसके बाद ऑप्शन डी है दिगंबर विश्वास और विष्णुचरण विश्वास। तो इसका सही आंसर है दीनबंधु मित्रा और मधुसूदन दत्त ने। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय दर्रा भारत, चीन और म्यांमार के त्रिजंक्शन पर स्थित है? नाथुला, जेलेपला, बोमडीला और दीफू। नाथुला और जेलेपला दर्रा सिक्किम में स्थित है, जो कि चीन और भारत के मध्य स्थित है। अगला बोमडीला जो है वो अरुणाचल प्रदेश और चीन के मध्य स्थित है। लेकिन जो दीफू दर्रा है वो भारत, चीन और म्यांमार की त्रिजंक्शन पर स्थित है, जहां तीनों देशों की सीमाएं मिलती हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, Madhya Pradesh table tennis association की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो इसका हमारा जो आंसर है वो है उन्नीस सौ छियालीस। उन्नीस सौ छियालीस में Madhya Pradesh table tennis association की स्थापना Indore में की गई थी। अगला हमारा प्रश्न है, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ से घूमता है तो वह बाहर की ओर झुकता है, अंदर की ओर झुकता है, आगे की ओर झुकता है या बिल्कुल नहीं झुकता? तो जब कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वो अभिकेंद्रीय बल के कारण अंदर की तरफ झुकता है, जिससे उसका मोमेंटम बना रहता है और वह गिरता नहीं है। इसका आंसर है अंदर की ओर झुकता है। अगला हमारा प्रश्न है, ऋतु संहार किसकी कृति है? तुलसीदास, कबीरदास, कालिदास या सूरदास? तो ऋतु संहार जो है वो है कालिदास की कृति है। अगला हमारा प्रश्न है, किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक सिटी के रूप में जाना जाता है? गुड़गांव, बेंगलोर, जयपुर और सलेम। तो इलेक्ट्रॉनिक सिटी के रूप में हम बेंगलोर को जानते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, प्रधानमंत्री जनधन योजना का नारा क्या है? सबका साथ सबका विकास, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कल की फिक्र नहीं, मेरा खाता भाग्य विधाता। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना जो है एक बैंक खाते से जुड़ी हुई योजना है, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा मेरा खाता भाग्य विधाता। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर रक्षा प्रबंधन कॉलेज स्थित है? देहरादून, पुणे, सिकंदराबाद, चेन्नई। तो रक्षा प्रबंधन संस्थान जो है वो है सिकंदराबाद में। अगला हमारा प्रश्न है, बाणसागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? केन, ताप्ती, सोन और चंबल। बाणसागर परियोजना शहडोल जिले में सोन नदी पर स्थित है। अगला हमारा प्रश्न है, योजना आयोग किस क्षेत्र में कार्य करता है? भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, भारतीय राजनीति के क्षेत्र में, भारतीय समाज के क्षेत्र में, भारतीय संस्कृति के क्षेत्र में। तो योजना आयोग किस क्षेत्र में कार्य करता है? तो योजना आयोग को दोस्तों हम बताएंगे समाप्त कर दिया गया है, इसके स्थान पर नीति आयोग बना है। तो अगला जो हमारा इसका आंसर है वो है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में। अगला हमारा प्रश्न है, रॉलेट एक्ट का लक्ष्य था कांग्रेस और मुस्लिम लीग का अस्थायी विलय, बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमों की सुनवाई संक्षिप्त प्रक्रिया, खिलाफत आंदोलन का दमन और प्रेस स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाना। तो इसका हमारा सही आंसर है बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमों की सुनवाई की संक्षिप्त प्रक्रिया रॉलेट एक्ट का मुख्य लक्ष्य था। अगला हमारा प्रश्न है, भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश, बिहार। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि उत्तर प्रदेश में गन्ने की सर्वाधिक खेती होती है, इसलिए इसे चीनी का कटोरा कहा जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, काली सिंध नदी का उद्गम स्थल है कुमरा गांव, जानापाव, काकरीबर्डी, बागली गांव। तो कुमरा गांव से हमारी बेतवा नदी का उद्गम है, जानापाव से हमारा चंबल नदी का उद्गम है, बागली से हमारा नदी और काकरीबर्डी से हमारा छिपरा। तो हमारा इसका आंसर है बागली गांव, जहां से हमारी सिंध नदी या काली सिंध नदी का उद्गम है। सॉरी, सिंध नदी का उद्गम सिरोंज से, जो कि विदिशा जिले की तहसील है, वहां से है। तो काली सिंध नदी का उद्गम बागली गांव से है। अगला हमारा प्रश्न है, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है अट्ठानवे degree Fahrenheit, अट्ठानवे degree Celsius, अड़सठ degree Fahrenheit, छियासठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसका सही आंसर है अट्ठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट, ना कि सेल्सियस। अगला हमारा प्रश्न है, पुस्तक फ्लाइट इनटू फियर का लेखक निम्न में से कौन है? कैप्टन देवी शरण, एडमिरल विष्णु भागवत, किरण बेदी और जसवंत सिन्हा। तो फ्लाइट इनटू फियर के लेखक हैं किरण बेदी। अगला हमारा प्रश्न है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ छप्पन। तो भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस में लागू किया गया। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जिले को यू एन डी पी द्वारा भारत का सबसे गरीब जिला घोषित किया गया है? अलीराजपुर, झाबुआ, रीवा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये तीनों जिले Madhya Pradesh के हैं, अलीराजपुर, झाबुआ और रीवा। तो इसका सही आंसर है अलीराजपुर। अलीराजपुर को यू एन डी पी द्वारा भारत का सबसे गरीब जिला घोषित किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे नवनिर्मित निवाड़ी जिले का पहला जिला कलेक्टर नियुक्त किया गया है? अक्षय कुमार सिंह को, आकाश त्रिपाठी को, दुष्यंत सिंह को या पी नरहरि को? तो इसका सही आंसर है अक्षय कुमार सिंह को हमारा नवनिर्मित निवाड़ी जिले का पहला जिला कलेक्टर नियुक्त किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है, सुक्ता परियोजना कहाँ स्थित है? खरगोन में, खंडवा में, छिंदवाड़ा में, सतना में। चूंकि हम जैसा जानते हैं कि सुक्ता नदी खंडवा जिले में प्रवाहित होती है, इसलिए सुक्ता परियोजना खंडवा जिले में स्थित है। दोस्तों, हमारे सभी सौ प्रश्न इस एफ एल टी के समाप्त हुए। आपका इस एफ एल टी को अंत तक देखने के लिए सहृदय धन्यवाद, दिल से मैं आपका आभारी हूँ। हाँ, इस एफ एल टी में आपको जो भी और आपके कहा जाए कि सलाह हो या जो भी आपके कमेंट हो या जो भी आप इसमें और अच्छी तर, तरीके से चेंज करवाना चाहते हो कि और अच्छे तरीके से हम आपके सामने इसको प्रस्तुत कर पाएँ, तो इसको आप देखिए और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट या अपनी सलाह जो भी आप देना चाहें, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में दें, ताकि हम अपने आगामी वीडियोस को आपकी मांग के अनुसार अपडेट कर सकें। तो मैं अंत में फिर से कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के मध्य शेयर करें, जितना भी हो सके आप इस वीडियो को फैलाएं। धन्यवाद।